ये फर्टिलाइज़र डालने से Moss Rose पोर्टुलाका में ढेरों सारे फूल और ढेरों सारी कलियाँ आएँगी। अगर आपके भी Moss Rose पोर्टुलाका में फूल और कलियाँ नहीं आ रही है तो एक बार ये फर्टिलाइज़र आप अपने Moss Rose के पौधे में डाल करके देखिए, बहुत ही जल्दी आपके Moss Rose फूलों और कलियों से भर जाएगा। हेलो दोस्तों, welcome है आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल में। तो आज मैं बात करने वाली हूँ Moss Rose plant के केयर टिप्स और फर्टिलाइज़र के बारे में। तो Moss Rose पोर्टुलाका समर का बहुत ही अच्छा फ्लावरिंग प्लांट होता है। कम केयर में और ढेरों फूलों फूल देने वाले पौधे होते हैं। इसकी ज़्यादा देखभाल नहीं करनी पड़ती है। इसमें ज़्यादा से ज़्यादा फूल लेने के लिए इसको नाइट्रोजन युक्त खाद और पोटेशियम युक्त खाद देना ज़रूरी होता है। जो नाइट्रोजन युक्त खाद होते हैं वो प्लांट की ग्रोथ को बढ़ाते हैं और पत्तियाँ चमकदार। और Moss Rose पोर्टुलाका जो हैं ये एक सकुलेंट प्लांट से बिलोंग करते हैं, तो ये इसमें ज़्यादा पानी की ज़रूरत नहीं होती है। अगर पानी नहीं डालेंगे तो भी बहुत अच्छे से ये प्लांट चल जाएगा कुछ दिनों के लिए और फ्लावरिंग भी बहुत अच्छी होगी। अगर इसमें पानी डाल देंगे तो ये प्लांट की ग्रोथ तो होगी, लेकिन प्लांट में फ्लावर और कलियाँ नहीं आएंगी। और अगर ज़्यादा ओवर वाटरिंग हो जाती है तो प्लांट ये गल करके ख़राब भी हो जाते हैं। तो इसको ज़्यादा पानी की नीड नहीं होती है, ज़्यादा ज़रूरत नहीं होती है। और इसे जब भी पानी दे तो इसकी मिट्टी ड्राई लगे तभी इसमें पानी डालिए। Moss Rose पोर्टुलाका के जो फ्लावर खिल करके सूख जाते हैं तो उसको कट करके हटाते रहिए, तोड़ करके हटाते रहिए, नहीं तो वो सीड भी बनने लगते हैं तो प्लांट फ्लावरिंग करना कम कर देता है और ऊपर के टिप पर ही फ्लावरिंग करता है। तो इसकी पिंचिंग करते रहेंगे तो प्लांट की ग्रोथ भी अच्छी होगी, घना भी प्लांट होगा और प्लांट में नए नए ढेरों सारी कलियाँ भी बन करके आएंगी। तो ढेरों सारे फूल कलियाँ लेने के लिए इसकी पिंचिंग आप ज़रूर करते रहिए। तो ये मेरा नेक्स्ट ईयर के सीड से अपने आप ही ग्रो हो गया है। नेक्स्ट ईयर जो प्लांट थे तो उसके सीड मिट्टी में गिर गए थे, तो ये अपने आप ही ये दो कलर्स के ग्रो हो गए हैं। तो इसको मैंने जब खिला तो इसको मैंने यहाँ पर रिपोर्ट कर लिया है दोस्तों। तो इसकी ग्रोथ अभी स्टार्ट हुई है, तो कुछ दिन पहले ही मैंने इसकी कटिंग्स लगाई है यहाँ पर। तो इसे आप कटिंग से और सीड से दोनों तरह से लगा सकते हैं। ये कटिंग से बहुत इजीली ग्रो हो जाता है और सीड से भी बहुत इजीली ग्रो हो जाता है। तो अभी तो सीड से लगाने का टाइम नहीं है, आप कटिंग से इसके ढेरों सारे प्लांट बना सकते हैं, ढेरों सारे प्लांटर्स तैयार कर सकते हैं। ये हैंगिंग बास्केट में भी लग जाता है, लटकते हुए इसके फ्लावर काफ़ी खूबसूरत लगते हैं, लटकते हुए ब्रांचेस। और वेस्ट बॉटल जो होता है फ्लावर टावर में भी इसको बना करके लगा सकते हैं। और जो इसके इसमें आपको कई कलर्स देखने को मिल जाएंगे, येलो है, वाइट है और गाजरी कलर है, रानी कलर है और दो का शेड है, एक पिंक एंड वाइट का शेड भी है। तो आपको कई कलर्स देखने को मिल जाएंगे। रेड भी होता है तो मेरे पास तो रेड नहीं है, लेकिन आपके पास हो तो लगा लीजिए। और जो हाइब्रिड होते हैं इसमें भी आपको कई कलर्स देखने को मिल जाएंगे। ये कई वैरायटीज़ के होते हैं, सिंगल पेटल, मल्टीपल पेटल के होते हैं। और इसे आप फुल धूप में रखिए। अगर इसे फुल धूप में रह, नहीं रखेंगे तो इसकी ग्रोथ होगी अच्छी, लेकिन इसमें कलियां और फ्लावर नहीं खिलेंगे। तो कलियां और फ्लावर लेने के लिए आप इसे फुल धूप में रखेंगे, तभी आपके प्लांट की ग्रोथ भी अच्छी होगी और फ्लावर भी आएंगे ढेरों सारे। तो हर समय प्लांट में नाइट्रोजन युक्त खाद और पोटेशियम युक्त खाद डालते रहिए ताकि प्लांट की ग्रोथ भी अच्छी हो और फ्लावरिंग भी ज़बरदस्त आए। तो जो नाइट्रोजन युक्त खाद होते हैं वो आपको बहुत आसानी से घर पर ही मिल जाएंगे। जो चाय पत्ती हम चाय पीते हैं, यूज्ड चाय पत्ती जो होती है उसको फेंक देते हैं, तो उसको फेंकिए ना, उसको अच्छे से धो करके सुखा करके अपने Moss Rose portulaca में डाल दीजिए। इससे प्लांट की ग्रोथ काफ़ी अच्छी होगी और नए नए लीव्स भी आएंगे, हेल्दी लीव्स आएंगे, चमकदार लीव्स आएंगे। और पोटेशियम युक्त खाद जो होती है ये प्लांट में कलियां और फ्लावरिंग लाने में मदद करती है। तो हमें दोनों खाद की ज़रूरत होती है अपने प्लांट में डालने के लिए, तभी प्लांट की ग्रोथ भी अच्छी होगी और फ्लावरिंग भी ज़बरदस्त होगी। तो दोनों खाद ज़रूरी होता है, चाहे जो भी फ्लावरिंग प्लांट हो उसमें नाइट्रोजन और पोटेशियम की ज़रूरत होती है, तभी प्लांट में फ्लावरिंग और ग्रोथ अच्छी होती है। तो ग्रोथ बढ़ाने के लिए नाइट्रोजन युक्त खाद और फ्लावरिंग लेने के लिए पोटेशियम युक्त खाद देना ज़रूरत है। तो इसकी कटिंग्स को कैसे लगाते हैं दोस्तों, तो वो भी मैं दिखाऊंगी आप सबको। जो भी लंबे लंबे लटकती हुई ब्रांचेस होती हैं तो उसको कट करके आप इसके नीचे की जो भी लीव्स हैं इसको हटा दीजिए, नहीं तो ये मिट्टी में जाती है तो सड़ती है, गलती है और फंगस भी लगते हैं। तो मिट्टी आप पहले से ही बना करके रखिए, एक पार्ट मिट्टी, सैंड, गोबर की खाद मिला करके रखिए और उसी में अपने कटिंग्स को लगा दीजिए। कटिंग्स लगाते समय मिट्टी बिल्कुल गीली होनी चाहिए, इसे कटिंग्स बहुत आसानी से लग जाती है। कटिंग्स लगा करके आप इसको धूप में ही रख दीजिए, इसको छाया में ना रखिए। अगर छाया में रखते हैं तो कटिंग्स में अगर हम कभी-कभी बाई चांस ओवर वाटरिंग हो जाती है तो कटिंग्स गलने का भी डर रहता है, तो इस वजह से आप इसको बाहर धूप में ही रखिए। मैं तो कटिंग्स जब भी लगाती हूँ दोस्तों तो बाहर धूप में ही रखती हूँ, इसकी कटिंग्स बहुत अच्छे से चल जाती है। तो कौन सा फर्टिलाइज़र है वो आप सबसे मैं शेयर करूँगी दोस्तों। इसे डालने से आपके Moss Rose portulaca की ग्रोथ भी अच्छी होगी और फ्लावरिंग भी ज़बरदस्त होगी। तो ये है केले के छिलके, जो केले के छिलके खा करके आप केले खा करके सॉरी केले खा करके छिलके फेंक देते हैं दोस्तों, तो उसको आप अपने प्लांट में डाल सकते हैं उसका लिक्विड फर्टिलाइज़र बना करके। तो तीन चार केले के छिलके हैं, इसको किसी चीज़ में आप पानी भर लीजिए। तो मैंने बॉटल लिया है, बॉटल में पानी भर करके तो उसी में तीन चार केले के छिलके डाल दें। फिर उसके बाद इसमें किचन से ही निकलने वाला एक और चीज़ है दोस्तों। किचन में हमारे बहुत ऐसे ढेर सारे चीज़ होते हैं जो हमें फ्री में ही मिल जाते हैं अपने पौधों में डालने के लिए और उसे आप वेस्ट समझ कर फेंक देते हैं, तो ना ऐसा करें गलती। तो ये है प्याज के छिलके दोस्तों, इसमें भरपूर मात्रा में फास्फोरस होता है, तो इससे डालने से हमारे प्लांट में फ्लावरिंग बहुत अच्छी होती है और फ्री का फास्फोरस मिल जाएगा आपको, बाज़ार से ख़रीदने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ना ही पोटेशियम युक्त खाद और ना ही फास्फोरस युक्त खाद बाज़ार से लाना पड़ेगा। फ्री में ही आपको घर से किचन से मिल जाएगा। आप जब भी डालें अपने पौधे में तो ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र डालने का ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करिए दोस्तों। और उसके बाद ये है चाय पत्ती, ये फ्रेश चाय पत्ती है, चाहे तो आप यूज्ड चाय पत्ती भी ले सकते हैं। तो आधा चम्मच के करीब मैंने लिया है, बड़ा चम्मच है तो उससे मैंने आधा चम्मच के करीब लिया है। तो इसको इस पानी में डाल करके अच्छे से मिक्स करके इसको ढक्कन लगा करके दो दिन के लिए या एक दिन के लिए इसको रख देना है, बारह घंटे या चौबीस घंटे के लिए, ताकि इसमें जो भी न्यूट्रिशन है सब पानी में आ जाए। और ढक्कन कस करके नहीं बंद करना है इसको, हल्का सा इसको खोल करके रखिए, नहीं तो इसमें जो गैस बनते हैं तो ये बोतल फटने का भी डर रहता है। तो इसको ढक्कन को ढीला करके ही रखिए, ढक्कन पूरा अच्छे से बंद मत करिए दोस्तों। और छाया में इसको रख दीजिए बारह घंटे या चौबीस घंटे के लिए, ताकि जो भी इसमें न्यूट्रिशन है सब पानी में आ जाए। तब ये हमारे प्लांट के लिए बहुत अच्छा फ़ायदेमंद होगा। ये फर्टिलाइज़र इसे डालने से पौधे की ग्रोथ भी अच्छी होगी और फ्लावरिंग भी होगी। तो ये देखिए दोस्तों, ये चौबीस घंटे की बाद का रिजल्ट है। तो इसके ढक्कन को मैंने ढीला करके ही रखा था और बीच-बीच में आप इसको ढक्कन थोड़ा खोल करके इसको फिर बंद करके हिला करके फिर ढक्कन को ढीला करके रख देना है दोस्तों। और ये देखिए छान करके लिया है मैंने। तो ये फर्टिलाइज़र कितना अच्छा बन करके तैयार हुआ है हमारा। फ्री का ही फर्टिलाइज़र देख सकते हैं, हमारे प्लांट की ग्रोथ भी बढ़ाएगा और प्लांट में फ्लावरिंग भी लाएगा, कलियां भी आएंगी और ग्रोथ भी अच्छी होगी दोस्तों। तो ऐसे ही नहीं डालना है ये फर्टिलाइज़र, इसको सादे पानी में डाइल्यूट करके मिक्स करके तभी डालना है। तो एक लीटर पानी में ये एक गिलास मैंने ये फर्टिलाइज़र लिया है। तो एक गिलास में आप चार गिलास सादा पानी डाल करके तभी अपने प्लांट में डालिए, नहीं तो ऐसे ही ये फर्टिलाइज़र कोई भी नहीं डालना है दोस्तों। इसको पानी में डाइल्यूट करके तभी डालना है। इससे डालने से हमारे प्लांट की ग्रोथ भी अच्छी होगी। और उतना ही पानी डालें जितना आपके प्लांटर्स को ज़रूरत हो।
ज़्यादा पानी ना डालें कि बाहर निकल करके चला जाए और मिट्टी ड्राई रहे तभी ये फर्टिलाइज़र डालिए, ताकि जो मिट्टी अगर सूखी रहेगी तो प्लांट जल्दी से एब्जॉर्ब कर लेगा जो भी फर्टिलाइज़र डालेंगे और बहुत तेज़ी से अपना वर्क करना शुरू कर देगा प्लांट और ग्रोथ भी बढ़ाएगा और फ्लावरिंग भी होगी बहुत अच्छे से। तो वीडियो अच्छा लगे दोस्तों तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट्स करिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और बेल आइकन के बटन को ज़रूर प्रेस कर दीजिए ताकि मेरी आने वाली वीडियो की हर नोटिफिकेशन आप सब तक पहुंच सके। तो ये फर्टिलाइज़र आप अपने पोर्टुलाका में और पर्सलिन में सभी में डाल सकते हैं दोस्तों। तो चलते हैं, ओके बाय, हैप्पी gardening.